Battle to the heavens की पिछले एपिसोड में हमने देखा था शेवियन हेवरली ब्लड मौंटेन पूल तक करास्ता भोल गया था वो इधे उधर जंगल में रास्ता ढूणने के लिए भटक रहा था तब भी उसे तांग जिंग मिलता है रिसे पहले कि शेवियन उसे कुछ पूचता तांग येंग चला जाता है शेवियन वापस से बढ़कने लगता है तब फिर उसे नालन यान रान की आवाज सुनाए देती है जब वहाँ चाता है देखता है नालन यान रान के पीछे चार लड़गे पड़े हुए हैं शेयन नालन यान रान को बचाने के लिए आगे आता है, अब आगे एपिसोड स्टार्ट होती है, यहाँ पर इन तिनों में जिस सबसे ज़ादा ताकतवर है, वांग टियान शेयन को वुद्धम काने लगता है, इन लोगों ने नालन रान के ऊपर एक मैजिक करा हुआ था, ब वैसे ही शेयन अपनी एक्टिवेट करता है और फिर इन तीनों पर एक जोड़दार पंच मारता है, पंच जीता तदा स्ट्रॉंग था कि यह दाओ वांग लेबल के तीन लोग दूर हवा में उड़ जाते हैं, सब लोग सौक्ड उपर में बैठा, वो आत्मी की भी नजर शेयन पर जाती है, और ये देखकर वो ताली बजाने लगता है, हमें पता चलता है ये जो परसन है, इसका नाम वांग चैन है, और ये येलो स्प्रिंग पविलियन का यंग मास्टर है, लेबल की बात करें तो ये दाओ वांग के टेन स्टार के बीक पे है, और ये लेबल इसका असली लेबल है, शेयन को देखकर मुश्खराते हुए, वो शेयन के पास आ जाता है, जिसके बाद नालन राण से कहता है, अब खेल खदम करने की बारी आ गई है, नालन राण, मुझे वो साईकिक फॉक्स दे दो. शेयन साईकिक फॉक्स के बारे में नालन राण से पूछता है तो नान रान बताती है ये साइकिक फॉक्स पूल स्टेज में पहुँचने से पहले एक मेज आता है उसको पाल करने के लिए इस साइकिक फॉक्स की जरूरत पड़ती है नहीं तो जो भी अगर उसमें फसा तो जब तक मॉंटेन का टाइड ओवर नहीं होता है वो यहां से बाहर नहीं निकल पाएगा वो जगह बहुत ज़ता तागतवर और डेंजरस थी स्योयन भी उससे साइद अपने स्ट्रिजल स्ट्रेंथ की बदोलत नहीं निकल पाता पर अभी स्योयन कुछ भी नहीं कहता है और फिर उस वांग चैन को जवाब देता है भूल जाओ यहां से चले जाओ लेकिन तब ये वांग चैन अपना परिचै देता है वो ये लोई स्ट्रिंग पविलियन का वांग चैन है कि जो तीन लोग इसके साथ है ये उसके क्लैन के नहीं है वांग चेन को पूल स्टेज में एक परसन ने इन तिनों को सही सलामत वहां तक ले जाने की बात कही थी वांग चेन को तो उस मेच से पार होने का वी रास्ता पता है पर इन तिनों को इस पारे में नहीं पता है इसे लिए वो नालन यानरान से उसका साकिक फोक्स लूट रहे हैं नालन यानरान जब वांग चैन के बारे में जानती है वो बहुत इसा तक घबरा आ जाती है सेयान से कहती है यह आदमी बहुत ज़़ा ताकतवर है नारन यान रान कहती है नहीं तफिर शययन confident होकर नारन रान से कहता है तुम चिंता मत करो मैं इसको जहलूंगा अब इतना कहकर शययन अपने ruler sword को बाहर निकाल लेता है और फिर वांग चैन के और करीब चला जाता है तो वांग चैन शययन की उपर हमला करता है वांग चैन का special attribute का use करके black hand create करा था शययन इस black hand को destroy करने के लिए अपना strange flame यूज करा था जिसको देखकर वांग चैन भी soft हो जाता है एक heavenly flame तो वांग चैन के पास भी नहीं है इसलिए वांग चैन तुरांती वहां से पीछे हड़ जाता है कहता है अगर तुम pull stage तक पहुँच गये तो हम लोग वहां पर दोबारा मुलाकात करेंगे जिसके बाद fog में वो गायब हो जाता है अब फिर से हम लोगों को शययन और नालन यान रान को दिखाया जाता है शययन जो की नालन रान से पूछता है तुम ठीक तो यह वाद सुनकर नालन रान बहुत ही emotional हो जाती है उसी वह प पूछता है तो नालन यान रान कहती है teacher अभी कहीं तो चली गई है जिसके वज़े से मैं यहाँ पर training करने के लिए आई हूँ पर उन्होंने मुझे specially कहा है कि अगर तुम मुझे मिले तो मैं तुमें उनके location के बारे में ना बताओ 7 थोड़ा सा embarrass होता है कहता है अगर वो ठ नालन यान रान के पास वो वाइट फॉक्स को देखते हैं देखकर इन लोगों के मन में तुरंद उसको लूटने की intention बन जाती है क्योंकि इन लोगों को भी उस रास्ते को पार करने का तरीका नहीं पता है लेकिन तब ही यह देखते हैं अपने दाओ वांग के नान इस्ट यह सभी लग दाओ वांग के फॉर स्टार और त्री स्टार डू स्टार लेबल के हैं शोगयन इन लोगों से लड़ रहा है पर इससे लड़ने में शोगयन को दिक्कत हो रही है क्योंकि इन लोगों का नंबर जादा है और इनके पास टाइम भी बहुत कम है और उदर हमें दिखाया जाता है जहां गोल्ड स्वल्वेंग मौस्ट ट्राइब का लीडर इन लोगों का टेक्स लेने के लिए आ गया है समय खतम होने वाला है लेकिन किसी तरह से यह लास्ट मुवमेंट में नान जान रान के साथ वहां एंटर लेता है और इसी बात के साथ बैटर तो पर एक लाइक करना